Abdul Karim telgi, आपने काफ़ी सारे घोटाले के बारे में सुने होंगे, लेकिन ये इंडिपेंडेंट India का एक ऐसा घोटाला है जो कि सबको हिला के रख दिया। आज जिस घोटाले के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप शायद यकीन भी नहीं करेंगे। ये घोटाला 100-200 करोड़ का नहीं बल्कि तीस हजार करोड़ का था। और इस घोटाले को एक ऐसे व्यक्ति ने अंजाम दिया जो कभी रेलवे स्टेशन पे ठेले लगा के फल सब्जियां बेचा करता था। और ये घोटाला था स्टैम्प पेपर घोटाला, और जिसका mastermind था Abdul Karim telgi. और इतने बड़े घोटाले का सबसे interesting पार्ट ये है कि बाद में सरकार ने इस घोटाले को कानूनी मान्यता दे दी, लेकिन वो कैसे आप जानेंगे वीडियो के एंड में। 29 जुलाई 1961 को कर्नाटक के बेलगांव शहर के एक रेलवे कर्मचारी के घर Abdul Karim telgi का जन्म हुआ। उनके पिता रेलवे में थे, इसलिए उनकी फैमिली को फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन जब Abdul Karim telgi का उम्र सात से आठ साल का था, तब बीमारी के कारण उनके पिता का देहांत हो गया और उसके बाद फैमिली के हालत इतने बदतर हो गए कि तेलगी का परिवार रेलवे स्टेशन में ठेले लगाकर फल सब्जियां और मूंगफली बेचने में मजबूर हो गया। परिवार की बिगड़ती हालत को देखकर Karim telgi भी परिवार के साथ हाथ बटाने लग गया। पूरा परिवार दिन भर मेहनत करने के बाद सिर्फ अपने पेट भरने के लायक ही रोजगार कर पाता था। परिवार की स्थिति भले ही अच्छी नहीं थी, लेकिन Karim telgi को पढ़ने का बहुत शौक था, इसलिए उसने खानपुर के सर्वोदय विद्यालय में एडमिशन ले लिया और ये इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाई करने लगा। और स्कूल की फीस ये पूरा दिन फल बेच के जमा करता था। और जैसे जैसे उम्र बढ़ी, इसने बीकॉम तक की पढ़ाई पूरी कर ली। साथ ही छोटी मोटी कंपनी में काम भी करने लगा। लेकिन Abdul Karim telgi बहुत ही कम समय में बहुत ज्यादा पैसा कमाना चाहता था, इसलिए उसने कई कंपनी में जॉब भी पकड़ी और रिजाइन भी कर दिया। कई कंपनियों ने तो उसको काम की लापरवाही के कारण खुद ही कंपनी से निकाल दिया था। ये सब करते करते वो एक दिन मुंबई आ गया और फिर उसको फॉरेन जाने का ख्याल आया, क्योंकि उसके काफी दोस्त सऊदी अरब में जॉब कर रहे थे और भारत के मुकाबले काफी अच्छा पैसा कमा रहे थे। सऊदी अरब में जाने के बाद उसने वहां पर सात साल तक काम किया और काफी पैसा जमा कर लिया। वहां पे रह के उसने नोटिस किया कि भारत के काफी लड़के बाहर आना चाहते हैं, लेकिन पेपर में खामी होने के वजह से नहीं आ पाते या फिर उसका पासपोर्ट नहीं बन पाता है। इसलिए उसने वापस आके मुंबई में अरेबियन मेट्रो ट्रेवल नाम की कंपनी शुरू कर दी, जहां पर उसने फर्जी पासपोर्ट बनाकर लोगों को विदेश भेजने का धंधा शुरू करने लगा। और कमाल की बात यह है, वो बहुत लंबे समय तक फर्जी पासपोर्ट बनाने का धंधा करता रहा, लेकिन पकड़ में नहीं आया और उसका धंधा काफी आगे बढ़ने लगा। इसी कारण उसने फर्जी पासपोर्ट से बढ़कर फर्जी वीजा और इमिग्रेशन सर्टिफिकेट भी लोगों को प्रोवाइड करने लगा। जिसका पासपोर्ट कहीं नहीं बनता था, वो चंद घंटों में Karim telgi के पास बन जाता था और लोग बाहर भी चले जाते थे। उसका बिजनेस काफी फल फूल रहा था, लेकिन एक दिन किसी ने सरकारी एजेंसियों को खबर कर दी और पहली बार 1991 में Karim telgi फर्जी पासपोर्ट बनाने के जुर्म में पकड़ा गया। जेल जाने के बाद काफी लोगों की जिंदगी तबाह हो जाती है, लेकिन ये था उसकी लाइफ की सबसे बड़ी टर्निंग पॉइंट।
जेल जाने के बाद telgi को करोड़ों रुपए कमाने का आइडिया मिल गया। जेल में telgi की मुलाकात राम रतन सोनी से हुई, जो कि कोलकाता का रहने वाला था। कोलकाता में राम रतन सोनी नकली स्टैम्प पेपर बनाने का धंधा करता था। जेल में रहने के दौरान Karim telgi और राम रतन सोनी के बीच में काफी अच्छी दोस्ती बनी और वो दोनों फ्यूचर के बारे में प्लान करने लगे। वहां पर सोनी ने उसको कहा, अगर कुछ करना ही है तो स्टैम्प पेपर का बिजनेस करो, जहां पर पैसा भी है और ना कोई वायलेंस। और जैसे ही telgi की सजा पूरी हुई, वो बाहर आके राम रतन सोनी की नकली स्टैम्प पेपर बनाने के धंधे में ज्वाइन कर लिया। telgi को राम रतन सोनी का स्टैम्प्स बेचना होता था और जिसके बदले सोनी उसे कमीशन देता था। कमाई अच्छी हो रही थी, लेकिन telgi और कुछ बड़ा करना चाहता था, कुछ ऐसा बड़ा बस जिसकी कोई मिसाल ना हो। इसीलिए telgi अच्छे से रिसर्च करता है कि स्टैम्प पेपर क्या है, उसका धंधा कैसे किया जा सकता है और इसमें जालसाजी और धोखाधड़ी का क्या सजा है। डिटेल में रिसर्च करने के बाद telgi स्टैम्प पेपर बेचने का सरकारी लाइसेंस लेता है ताकि आगे जो वो करे उस पर किसी की शक ना हो। प्लान के मुताबिक उसको स्टैम्प पेपर छापने के लिए मशीन की जरूरत थी, लेकिन बाहर से मशीन खरीदना इम्पॉसिबल था और उसने अपना शातिर दिमाग लगाया और रिसर्च के दौरान उसको पता चला कि जहां भारत सरकार की स्टैम्प पेपर छापने की फैक्ट्री है वहां पर जो मशीन है वो खराब होने के बाद नीलाम कर दिया जाता है। अब Karim telgi सीधा इंडियन सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस जाता है और सारी जानकारी इकट्ठा करता है कि कब मशीन की नीलामी होगी और नीलामी में मशीन खरीदने की प्रोसेस क्या है। सारी डिटेल्स जानने के बाद जब कुछ दिनों में मशीन खराब हो जाता है तब नीलामी में Karim telgi काफी ऊंची दाम दे के वो मशीन खरीद लेता है। ज्यादातर लोग नीलामी में मशीन खरीद के उसको रद्दी में बेच देते हैं, लेकिन Karim telgi ने कुछ एक्सपर्ट की मदद से गुपचुप तरीके से उस मशीन को ठीक करवा लिया। साथ ही उसने स्टैम्प पेपर प्रिंट करने के लिए जरूरी कागज, इंक और जरूरी मटेरियल का भी जुगाड़ कर लिया। ऐसा कहा जाता है यह सब हासिल करने में फैक्ट्री के किसी एम्प्लॉय ने ही Karim telgi की मदद की और जिसके बदले Karim telgi ने उसको काफी मोटी रकम दी। धीरे-धीरे Karim telgi ने अपनी सीक्रेट फैक्ट्री में काफी बड़ी मात्रा में स्टैम्प पेपर छापना शुरू कर दिया। फिर उसने नकली स्टैम्प पेपर को असली स्टैम्प पेपर के साथ मिलाकर बेचना शुरू कर दिया और उसका बिजनेस काफी बढ़ने लगा और इसने काफी सारे लोगों को जॉब पर भी रख लिया और उसकी स्टैम्प पेपर की सप्लाई पूरे देश में होने लगा। आपको जान के हैरानी होगी, इस काम के लिए Karim telgi ने देश भर से साढ़े तीन सौ एम बी ए के स्टूडेंट को नौकरी पर रखा। उनका काम था बड़े-बड़े कॉर्पोरेट ऑफिस में जाकर, सरकारी दफ्तरों में जाकर Karim telgi की स्टैम्प पेपर खरीदने की सेटिंग करे। telgi जो स्टैम्प पेपर बनाता था वो कहीं भी देखने में नकली स्टैम्प पेपर नहीं लगता था। साथ ही वो अपनी कस्टमर को स्टैम्प पेपर काफी किफायती दामों में देता था, जिसके कारण उसका कस्टमर काफी बढ़ते चले गए। और इधर 1992 के बाद सात सालों तक भारत सरकार के प्रिंटिंग प्रेस के फैक्ट्री से नीलामी में आने वाला सारी मशीन को Karim telgi काफी ऊंची दाम देके खरीद लेता था और सीक्रेटली उसको ठीक करवा के फिर से स्टैम्प छापने के काम में लगा देता था। कहा तो ये भी जाता है कि उसका बिजनेस इतना बढ़ गया था कि वो पैसे के बल पर बड़े बड़े सरकारी एम्प्लॉय को भी खरीद लिया था और उनसे फैक्ट्री के अच्छी मशीनों को भी खराब घोषित करवाकर नीलामी में ले आता था और फिर उसे खरीद लेता था। धीरे धीरे Karim telgi का बिजनेस इतने बड़े लेवल पे बढ़ गया कि भारत के 25 स्टेट में Karim telgi का स्टैम्प पेपर पहुंचने लगा और लगभग 70 शहरों में कोर्ट कचहरी से लेकर हर सरकारी दफ्तरों में होने वाले काम इसी फर्जी स्टैम्प पेपर से होने लगे और किसी को इस बात की भनक तक नहीं लगी। चार पाँच सालों में telgi का पैसा इतना बढ़ गया कि उसने सरकारी अधिकारियों को घूस देना बंद कर दिया, बल्कि उनको हर महीने काफी मोटी सैलरी देने लगा। बदले में उनको telgi की फर्जी स्टैम्प पेपर हर सरकारी दफ्तरों में पहुंचाना होता था। अधिकारियों को उनका मुंह बंद रखने और उनके कलम को खामोश रखने के लिए लाखों रुपए मिलते थे। Karim telgi इतना शातिर था कि वो भारत के लगभग सारी शहरों से असली सरकारी स्टैम्प पेपर को भी गायब करना शुरू कर दिया था। इसके पीछे का रीजन ये था कि जब मार्केट में स्टैम्प पेपर की कमी होगी तब सिर्फ telgi का स्टैम्प पेपर ही बिकेगा और उसका ये आइडिया काम कर गया और धीरे धीरे मार्केट में स्टैम्प पेपर की शॉर्टेज आने लगी और जिसका फायदा Karim telgi ने जमकर उठाया और लगभग पूरे भारत में पूरे स्टैम्प पेपर के मार्केट में Karim telgi ने कब्जा जमा लिया। इसका पहुंच इतने बड़े लेवल तक पहुंच गया था कि वो सरकारी अधिकारियों की मदद से सारी सरकारी स्टैम्प पेपर को कुछ ऐसी जगह पर डिलीवरी करवाता था जहां पे Karim telgi की लोग होते थे। उन जगहों पर ये सरकारी स्टैम्प पेपर महीनों महीनों तक ऐसे ही पड़े रहते। इस तरह मार्केट में सरकारी स्टैम्प पेपर की शॉर्टेज होती चली गई और Karim telgi का बिजनेस बढ़ने लगा। 1992 में उसने फर्जी स्टैम्प पेपर बनाने की बिजनेस शुरू की थी और ये खबर धीरे धीरे सरकारी एजेंसियों को भी लग गया, लेकिन उसके पास इतना पैसा हो गया था कि वो मोटी रकम दे के सबके मुंह बंद कर देता था। लेकिन इसके बावजूद भी Karim telgi के ऊपर अलग अलग शहरों में 25 से ज्यादा केस फाइल हो गया था, लेकिन उसका पहुंच इतना ज्यादा था कि वो पैसों के बल पर हमेशा बचता रहा। लगभग आठ सालों तक उसने स्टैम्प पेपर का बिजनेस किया और काफी पैसा बनाया, लेकिन नवंबर 2001 पर वो पुलिस की पकड़ में आ ही गया। दरअसल बेंगलोर पुलिस को एक टिप मिली थी कि एक ट्रक पकड़ा गया है जिसमें सिर्फ स्टैम्प पेपर भरे हुए हैं। पुलिस जब मौके पे पहुंचा तब ट्रक वाले से जब कागजात मांगे तब ट्रक वाले ने कोई कागजात नहीं दिखा पाया और पुलिस वाले ने ट्रक को जब्त करने के साथ ही तत्काल कुछ लोगों को गिरफ्तार कर लिया। शुरू में पुलिस को लगा कि ये चोरी के स्टैम्प पेपर है, लेकिन जैसे जैसे जांच आगे बढ़ी पुलिस को पता चला कि ये खेल बहुत बड़े लेवल का है और फिर पुलिस ने इस मामले की छानबीन के लिए एक स्पेशल टीम बनाई और उसके बाद तेजी से लोगों की गिरफ्तारी होती गई और सबके तार जाकर Karim telgi से ही जुड़ा। और इस बात की खबर Karim telgi को लगते ही रातों रात Karim telgi अंडरग्राउंड हो गया। पुलिस के काफी ढूंढने के बाद भी telgi पुलिस के हाथ नहीं आ रहा था। इसी बीच पुलिस को टिप मिली कि telgi अब्दुल शरीफ दरगाह पे जा रहा है और पुलिस बिना किसी देरी के मौके पे पहुंच के telgi को गिरफ्तार कर लिया। telgi पुलिस का किसी भी सवाल का जवाब नहीं दे रहा था, तो कोर्ट की मदद से पुलिस ने जब telgi की नार्को टेस्ट करवाई तब पता चला इस बिजनेस में सिर्फ telgi नहीं, बड़े-बड़े सरकारी एम्प्लॉय और राजनेता भी शामिल है। नार्को टेस्ट में Karim telgi ने काफी बड़े-बड़े राजनेताओं के नाम लिए और उसके बाद ये केस सीबीआई को सौंप दिया गया। नार्को टेस्ट में Karim telgi ने जिस जिस राजनेताओं का नाम लिया उन सब को जांच से बाहर कर दिया गया। सीबीआई जांच में पता चला कि Karim telgi की भारत के 18 शहरों में 36 से ज्यादा करोड़ों की प्रॉपर्टी मौजूद है। इसके अलावा देश के अलग-अलग शहरों में 100 से ज्यादा बैंक अकाउंट जो कि Abdul Karim telgi से जुड़े मिले और जिनमें करोड़ों रुपए मौजूद थे। और पूरी जांच पड़ताल के बाद सीबीआई ये कंक्लूजन पर पहुंचा कि ये घोटाला कम से कम 30,000 करोड़ का है। हालांकि कुछ एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि ये घोटाला 30,000 करोड़ का नहीं बल्कि पूरे 8 साल में ये घोटाला लगभग 1 लाख करोड़ का है। पूरी जांच पड़ताल के बाद Abdul Karim telgi को 2006 में 30 साल की सश्रम कैद की सजा मिला और कोर्ट ने Abdul Karim telgi पर 202 करोड़ का जुर्माना भी लगाया। जेल में रहते हुए 2017 के 26 अक्टूबर को telgi की मौत हो गई। telgi की मौत के कारण मल्टीपल ऑर्गन फेलियर था, लेकिन telgi की वकील का कहना है कि इस पूरे scam में काफी सारे बड़े-बड़े राजनेता शामिल थे, इसीलिए साजिश के तहत जेल में रहते हुए Abdul Karim telgi को एड्स संक्रमित सुई दी गई, जिस कारण वो बीमार पड़ा और उसकी मौत हो गई। हालांकि telgi के मेडिकल कराने वाले पुलिस ऑफिसर का कहना था 2001 से ही telgi को एड्स था, इस बात की पुष्टि हो गई। चलिए अब जानते हैं telgi के पास पैसे कितने थे। भले ही यह scam 30,000 करोड़ या 1 लाख करोड़ का था, लेकिन इसका आधा पैसा भी सरकार के हाथ नहीं आया, क्योंकि वो पैसा कभी सरकारी अधिकारियों के हाथ लगे ही नहीं। Abdul Karim telgi के पास कितना पैसा था इसका अंदाजा खुद telgi को भी नहीं था। कई बार जांच में उससे जब पूछा गया कि इसके पास कितना पैसा है, तब वो बताने से नाकामयाब रहा। आपको जान के हैरानी होगी, वो अपना पैसा बोरे में भर के रखता था, इसीलिए जब भी उससे पूछा जाता था कि इसके पास कितना पैसा है, तब वो बोरे में गिनती बताता था। telgi के पास कितने पैसे है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आरोप के तहत एक पुलिस कांस्टेबल को भी गिरफ्तार किया गया था, जिसका सैलरी सिर्फ 9,000 रुपए थी, लेकिन जांच के बाद उससे 100 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी के कागजात जब्त किया गया। ये पैसा बस घूस के तौर पर telgi ने उससे दिया था। इसी तरह telgi के लिए काम करने वाला एक पुलिस इंस्पेक्टर के पास 200 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी का पता चला था। अब आप समझ सकते हैं, जब साधारण एम्प्लॉय 100-200 करोड़ में खेल रहे थे तो Karim telgi के पास कितना पैसा था। Karim telgi को तो 30 साल के लिए सश्रम कैद की सजा सुनाई गई थी, मतलब कि उसको 30 साल तक जेल में रहते हुए पूरे दिन रात काम करते हुए सजा काटना था। लेकिन इसके पास इतना पैसा था कि एक बड़े पुलिस अधिकारी ने खुलासा किया कि Karim telgi की तेल मालिश के लिए रोज 2-3 लोग जेल में आते थे और अधिकारियों को मोटी रकम देकर जेल के अंदर उसके लिए सब तरह की सुख सुविधाएं मौजूद थी। आमतौर पे लोग मुट्ठी बंद करके घूस देते थे, लेकिन Karim telgi बोरे में भर के घूस देता था, इसीलिए कोई भी सरकारी एम्प्लॉय Karim telgi को ना नहीं कर पाता था।
हर क्रिमिनल की कोई ना कोई लव स्टोरी जरूर होती है। ऐसी ही एक लव स्टोरी Abdul Karim telgi की भी थी। Abdul Karim telgi को अय्याशी का बहुत शौक था और Karim telgi मजे करने के लिए अक्सर बार में चला जाता था। हमेशा की तरह Karim telgi एक बार मुंबई में मशहूर टोपेज बार में गया। यहाँ पर Karim telgi का नजर एक डांसर पर पड़ी। उस डांसर पर Karim telgi इस कदर फिदा हो गया कि Karim telgi एक रात में उस डांसर पर 93 लाख उड़ा दिया। आज भी India में ज्यादातर लोगों की पूरी जिंदगी की कमाई 93 लाख नहीं होती, लेकिन Karim telgi के पास इतना पैसा था कि वो एक रात में एक बार डांसर पर इतना पैसा उड़ा दिया। उस डांसर का नाम तरन्नुम खान था। जब तरन्नुम खान के बारे में पता किया गया तब पता चला उसी समय मुंबई के एक दंगों में तरन्नुम खान का पूरा परिवार तबाह हो गया था। पिता की मृत्यु हो गई थी और उनका एक दुकान था जो लूट लिया गया था और मजबूरी में वो बार डांसर के तौर पर काम करती थी। जब से Abdul Karim telgi की नजर तरन्नुम खान पर पड़ी, तरन्नुम खान की जिंदगी ही बदल गई और देखते ही देखते वो मुंबई की सबसे अमीर डांसर बन गई। तरन्नुम खान को Karim telgi दिलो जान से चाहने लगा था, लेकिन किसी वजह से Karim telgi तरन्नुम खान से शादी नहीं की और आगे चल के Karim telgi ने शाहिदा तेलगी से शादी कर ली, जिससे उनको एक बेटा और एक बेटी हुई। 2017 में जब Karim telgi की मृत्यु हुई तब 2018 को नासिक सेशन कोर्ट ने Karim telgi और उसके छह सहयोगियों पर चल रही सजा को खत्म कर दिया और सभी मामलों से Karim telgi को बरी कर दिया गया। हालांकि 2018 में Karim telgi उस समय फिर से एक बार चर्चे में आया जब उसकी पत्नी ने कोर्ट में एक याचिका दायर करी कि मेरे मरने के बाद घोटाले से जमा की गई दौलत से जो भी जमीन खरीदी गई वो सरकार को दे दिया जाए। भले ही Karim telgi दुनिया से चला गया हो, लेकिन इस घोटाले से जुड़ी कुछ सवालों का जवाब आज भी किसी को नहीं मिला। तेलगी और उसके 10 से 20 प्यादों को छोड़कर कौन-कौन इस घोटाले में शामिल था, इस सवाल का जवाब आज भी किसी को नहीं मिला। और तेलगी ने जो इतना पैसा कमाया था, जिसको वो बोरे में भर के रखता था, वो आज तक कोई नहीं ढूंढ पाया। इस scam का सबसे बड़ा मिस्ट्री ये है कि वो नकली स्टैम्प पेपर छापने के लिए जो सीक्रेट फैक्ट्री बनाया था उसका पता आज तक कोई नहीं ढूंढ पाया। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर सरकार ने इस घोटाले को कानूनी तौर पर कैसे मान्यता दे दी। दरअसल जांच के दौरान पता चला कि 1992 से 2001 तक जितने भी स्टैम्प पेपर न्यूज में आए वो ज्यादातर नकली था, यानी इलीगल था। इसीलिए कोर्ट ने फैसला सुनाया कि इलीगल स्टैम्प पेपर से किया गया सब काम इलीगल माना जाएगा। जैसे अगर किसी ने कोर्ट मैरिज किया तो उसने जो स्टैम्प पेपर दिया वो नकली होगा, इसीलिए वो शादी भी इलीगल मानी जाएगी। इसी तरह जमीन की खरीद बिक्री में अगर किसी ने Abdul Karim telgi का स्टैम्प पेपर यूज किया होगा तो वो खरीद बिक्री भी इलीगल मानी जाएगी। और हैरानी की बात यह है कि इन आठ सालों में ज्यादातर काम, ज्यादातर शादियां, ज्यादातर खरीद बिक्री Abdul Karim telgi की स्टैम्प पेपर से ही हुई। इसीलिए हजारों बिजनेस, हजारों शादियां टूटने के कगार पे आ गई। यहाँ तक कि कोर्ट पे भी सवाल उठने लगा। इन सारे हालातों को देखने के बाद आखिरकार सरकार ने फैसला किया कि 1992 से 2001 तक जो भी काम Abdul Karim telgi की Stamp Paper से हुआ है उसको सरकारी तौर पर लीगल माना जाएगा। इस तरह नकली Stamp Paper Scam को कानूनी मान्यता दे दी गई। आपको क्या लगता है, इस पूरे घोटाले को Abdul Karim telgi अकेले ही अंजाम दिया होगा या इसमें राजनेता भी शामिल थे? इस scam के ऊपर सोनी लिव ऐप पर सेकंड सितंबर 2023 को एक फिल्म आने वाला है जिसका नाम है scam 2003 the Telgi story.